जय हिंद। आज हम डिस्कस करने वाले हैं BRO gref में आपकी जो एक वैकेंसी निकली थी, उस वैकेंसी में आपके सबसे एक जो बड़ी पोस्ट है स्टोर कीपर टेक्निकल की, उसके बारे में कि आपके स्टोर कीपर टेक्निकल की पूरी सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाली है BRO gref की भर्ती 2021 में जो पब्लिश हुई है उसके बारे में। तो यहाँ पर आपके जो स्टार्टिंग में जो आपका एग्जाम होने वाला है, तो एग्जाम डेट से लेकर आपकी जो ज्वाइनिंग होने वाली है उसके बीच में किस किस प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ेगा, वो सारी बातें यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा अब आपको जो एग्जाम होने वाला है उसमें कट ऑफ क्या कुछ होगी, फिजिकल के बारे में क्या कुछ स्टेटस आपका होने वाला है, मेडिकल किस प्रकार का आपको होने वाला है, आपको जो एग्जाम होगा उसका सिलेबस क्या है, exam pattern क्या है, जो एग्जाम की तैयारी वो किस प्रकार से आप लोग कर सकते हैं, कहाँ से कर सकते हैं, ये सारी बातें आप हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको एक बार बता देते हैं कि अब आपका 19 सितंबर को जो एग्जाम होने वाला था अब वो आपका पोस्टपोन कर दिया गया है। तो अब आपकी जो नई एग्जाम डेट है उसका जो नोटिफिकेशन है अभी तक साइट पर तो नहीं आया है, लेकिन हमने नोटिफिकेशन आपको दिखा दिया है। तो चलिए एक बार फिर से आपको नोटिफिकेशन दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा आपका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है हमने ओपन किया हुआ है। अब ये जो नोटिफिकेशन है ना, ये साइट पर तो अभी तक नहीं आया है, लेकिन साइट पर कब आएगा वो डेट भी आपको हम बताने वाले हैं। यहाँ पर अगर बात करें कि आपकी जो नई एग्जाम डेट है वो कौन सी है, तो इस नोटिफिकेशन को थोड़ा सा नीचे की तरफ देखिएगा और पॉइंट नंबर एक पे लिखा हुआ है कि it is for information that the written exam for the post of MSW DES and SKT stand rescheduled to 31 अक्टूबर 2021। यानी कि अब 19 सितंबर के बजाय आपका जो एग्जाम कब होगा वो आपका 31 अक्टूबर को होने वाला है। अब अगर बात करिए तो नोटिफिकेशन साइट पर कब तक आएगा तो देखिएगा यहाँ पर जब आप इसको थोड़ा सा नीचे की तरफ देखते हैं तो इस पे पॉइंट नंबर चार पे लिखा हुआ है कि आपकी ये जो नोटिस है ना, इसका जो रिप्लाई है वो कब तक आपका मांगा गया सभी डिपार्टमेंट से, सभी एग्जाम सेंटर से, वो मांगा गया आपका 25 सितंबर 2021 तक। तो आपका जो रिप्लाई है इस लेटर का 25 सितंबर तक आने के बाद आपका जो नोटिफिकेशन है आपके एग्जाम डेट ऑफिशियली अनाउंस कर दी जाएगी आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो कब आपकी जारी की जाएगी, 25 सितंबर के बाद आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा आपकी साइट पर। अब बात करते हैं आपकी जो सिलेक्शन प्रोसेस होने वाली है वो क्या कुछ रहेगी, देखिएगा। तो यहाँ पे हमने आपका BRO gref का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ओपन किया हुआ है और जो भी जानकारी आपको हम देने वाले हैं वो ऑफिशियल आपको देने वाले हैं। तो देखिए नोटिफिकेशन जो टोटल आपकी पोस्ट जारी हुई थी वो कितनी हुई थी, यहाँ पर टोटल आपके सात पोस्टें जारी हुई थी, जिसमें से आपकी रेडियो मैकेनिक की पोस्ट आपकी कैंसिल कर दी गई थी। इसके अलावा ड्राफ्टमैन, नंबर दो सुपरवाइजर स्टोर और नंबर तीन आपका लैब असिस्टेंट है, इनका जो एग्जाम का रिजल्ट है जारी हो चुका है। और आपको जानकर हैरानी होगी जो चीज़ आपको हम पहले बता चुके हैं कि जो कट ऑफ रही है बिल्कुल आपकी आधी कट ऑफ रही है। यानी कि अगर आप 50% से 60% के बीच स्कोर कर लेते हैं तो आपका जो स्कोर है इन तीनों पोस्ट में आपका एग्जाम क्वालिफाई हो गया था। इसके अलावा आपका जो नंबर पाँच पोस्ट आपकी मैसन की, इसका जो रिटन एग्जाम है इसका कंडक्ट किया जा चुका है और जल्दी ही, ज़्यादा नहीं बल्कि बस एक हफ्ते के अंदर आपका रिजल्ट आने वाला है। और आपकी अब दो पोस्ट बची हैं, एक आपकी ड्राइविंग इंस्ट्रक्टर की और एक आपकी स्टोर कीपर टेक्निकल की। तो अब आपका जो एसकेटी का पोस्ट है इसमें सबसे पहले आपको क्या होने वाला है, रिटन एग्जाम होगा। तो रिटन एग्जाम किस प्रकार का होने वाला है वो देखिए। यहाँ पर जब आप थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे तो देखिए इसमें क्या कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पे देखिए आपका जो सिलेबस वगैरह है, आपकी क्वालिफिकेशन वगैरह उसकी डिटेल दी गई है। तो आपका सिलेबस कहाँ पे दिया गया है वो हम देखते हैं। तो ये देखिए आपका सिलेबस आपका यहाँ पर दिया गया है। तो ये चीज़ देखिए, सबसे पहले आपकी कौन सी पोस्ट है इसमें आपकी हमें जानकारी चाहिए स्टोर कीपर टेक्निकल के बारे में। तो नंबर सात पे आप लोग देखिएगा आपकी जानकारी दी गई किसके बारे में, स्टोर कीपर टेक्निकल के बारे में। तो सबसे पहले जो आपकी प्रोसेस है एग्जाम की, वो टोटल आपका सौ नंबर का होने वाला है। कितने नंबर का होगा एग्जाम आपका, टोटल आपका सौ नंबर का एग्जाम होने वाला है, जिसके लिए टाइम आपको कितना दिया जाएगा, आपको टोटल तीन घंटे का टाइम दिया जाएगा। इनकी इतना टाइम है, इतना टाइम कि आसानी से अगर एक क्वेश्चन को आप बिल्कुल टाइम का कर भी सॉल्व करना चाहेंगे ना तो वो आपको आराम से सॉल्व हो जाएगा। अब कौन कौन सब्जेक्ट से क्वेश्चन आएंगे वो देखिएगा। हाँ, एक बात और, जो सबसे बड़ा डाउट बना हुआ था ना कि आपका एग्जाम ऑब्जेक्टिव आएगा सब्जेक्टिव आएगा, तो देखिए आपका एग्जाम जो पीछे अभी आपकी भर्ती हुई है ड्राफ्टमैन की, लैब असिस्टेंट की, मैसन की, या फिर जितने अभी सुपरवाइजर स्टोर के एग्जाम हुए हैं सभी में आपके जो एमसीक्यू आपके पूछे गए हैं। और सबसे बड़ी बात है यहाँ पर जो सबसे बड़ा फायदा आपको मिलने वाला है वो ये है कि एग्जाम में आपको कोई भी नेगेटिव मार्किंग आपकी नहीं होने वाली है। यानी कि अगर एक आधा क्वेश्चन नहीं आता है तो आपको डर नहीं, आप तुक्का लगा सकते हैं। अब अब बात करते हैं सिलेबस की। तो सिलेबस के बारे में देखिएगा, आपको टोटल तीन सेक्शन में आपका जो पार्ट है आपका ये रिटन एग्जाम आपका डिवाइड किया गया है। कौन कौन से पार्ट में, नंबर एक आपका एसकेटी का ट्रेड का सिलेबस, नंबर सेकंड आपका अर्थमेटिक का पोर्शन और नंबर तीन आपका जीके का पोर्शन। जो आपका ट्रेड का सिलेबस है ना उसमें बस टोटल आपके आठ टॉपिक दिए गए जो आपको अच्छे से तैयार करने हैं। अब देखिए बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं कि अपना पूरा फोकस किस पे लगा देते हैं, ट्रेड पे लगा देते हैं। और ट्रेड का सिलेबस जब वो कवर करने लगते हो तो इतना डीपली उसमें चले जाते हैं कि आपको जो चीज़ आपको पढ़नी होती है ना, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होती है, वो तो पढ़ते नहीं है, लेकिन एक चीज़ में डीपली जाकर वो बैठ जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना होता है, आपको स्टोर कीपर नहीं बनना है, आपको बस अपना एग्जाम क्वालिफाई करना है। एग्जाम क्वालिफाई कर दीजिएगा, सिलेक्ट हो जाएगा, जो स्टोर कीपर है ना BRO GREF आपको अपने आप बना देगा। तो अगर एग्जाम की तैयारी आप लोग करना चाहते हैं, स्पेशल बैच हम आपके लेकर आ चुके हैं, स्पेशल बैच का अवेलेबल है। बैच में आपको कंप्लीट थ्योरी कर, जो है कंप्लीट करवाई जाएगी, हर आपको क्लास के नोट्स दिए जाएंगे और साथ ही साथ आपको जो एमसीक्यू होते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वो भी कवर करवाए जाएंगे। और देखिएगा यहाँ पर हर एक चीज़ आपको कंप्लीट नहीं करनी होती है, आपको वहीं पढ़ना होता है जिससे आपका एग्जाम क्लियर हो सके, और बैच में आपकी यही स्ट्रेटजी अपनाकर हम आपको जो है पढ़ाने वाले हैं। तो देखिएगा आपको टॉपिक कौन कौन से आने वाले हैं वो देखिए। आपके ट्रेड से टोटल आठ टॉपिक आने वाले हैं। कौन कौन से? नंबर एक आपका है accounting of store, number second है receipt inspection and preservation of store, number तीन आपका है storage and precautions of store including fire protection and fighting, number चार है stock verification of store, number पांच packaging and preparation for dispatch of store, और नंबर छः आपका कौन सा है मेंटेनेंस ऑफ स्टोर, और नंबर सात आपका है सिक्योरिटी ऑफ स्टोर। तो आठ नहीं बल्कि आपके सात ही टॉपिक इसमें आने वाले हैं। कितने टॉपिक आने वाले हैं? बस टोटल आपको सात ऐसे टॉपिक हैं जो आपको तैयार करने हैं ट्रेड के लिए। और उसके बाद सेकंड पोर्शन कौन सा आपका, वो आपका अर्थमेटिक का पोर्शन है, और तीसरा आपका जनरल नॉलेज का जो है सेक्शन है। अब यहाँ पर किस सेक्शन से कितने क्वेश्चन आने वाले हैं ये सबसे आपकी मेन पॉइंट है। तो आपको बता देते हैं कि आपका जो ट्रेड का सेक्शन होने वाला है ना, सौ में से आपके ओनली पचास से पचपन क्वेश्चन आने वाले हैं। कितने? पचास से ओनली पचपन क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। इसके अलावा आपको जो मैथ का और प्लस में जीके का जो सेक्शन है उससे आपके टोटल पचास क्वेश्चन आने वाले हैं। अगर बात करें अलग अलग कितने क्वेश्चन आएंगे मैथ और जीके से, तो मैथ के 25 क्वेश्चन और रीजनिंग के आपके जीके के रीजनिंग के क्वेश्चन नहीं आएंगे, मैथ के 25 क्वेश्चन आपके जीके के 25 क्वेश्चन आने वाले हैं। तो अगर आप अकेले ट्रेड पर फोकस करोगे तो मैं आपको पहले बता देता हूं आप एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। आपको हर एक चीज़ आपको देखिएगा, अगर एग्जाम क्वालिफाई करना होता है तो हर चीज़ को साथ में लेकर चलना होगा। और यहाँ पर जो बैच हमने स्टार्ट किया है उसमें आपके हर एक चीज़ हम कंप्लीट करवाने वाले हैं, आपका ट्रेड भी, मैथ भी, जीके भी। तो जीके से ये माने कि आपके बीस से पच्चीस क्वेश्चन और आपके मैथ से भी पच्चीस से बीस क्वेश्चन आने वाले हैं, और आपके ट्रेड से पचास से पचपन क्वेश्चन। तो इस प्रकार से आपका जो एक exam pattern है आपका एसकेटी का ट्रेड का वो आपका होने वाला है। तो देखिएगा यहाँ पर अब बात करते हैं, ये तो बात हुई रिटन एग्जाम की। अगर आप अपना रिटन एग्जाम क्वालिफाई करते हैं तो आपकी अगली प्रोसेस कौन सी होगी, वो आपकी फिजिकल की होगी। लेकिन फिजिकल से पहुंचने से पहले हम बात करते हैं कट ऑफ कितने रहेगी आपके एग्जाम की। तो आपके पीछे जितने एग्जाम हुए हैं अभी दो हज़ार इक्कीस के भर्ती के, वहां पर सभी पोस्ट जो कट ऑफ आपकी रही है केवल पचास से पचपन के आसपास रही है। अब चलिए मान लेते हैं कि आपके जो एसकेटी जो कैंडिडेट हैं आपके ज़्यादा हैं, तो क्या कट ऑफ आपकी ज़्यादा रहेगी? बिल्कुल भी नहीं रहेगी। क्यों नहीं रहेगी? पहली बात तो देखिए, आपके जितने भी कैंडिडेट को बुलाए गए सभी तो एग्जाम देने नहीं जाएंगे, कोई एब्सेंट भी होगा, पता है बिल्कुल एब्सेंट होंगे। सेकंड चीज़ देखिएगा, आपके जितने बच्चे एग्जाम देने जाते हैं वो सब तैयारी करके नहीं जाते, बिल्कुल तैयारी करके नहीं जाते। नंबर तीन, जो तैयारी करके जाते हैं ना, अब उनकी तैयारी का लेवल भी होता है कि किसने अच्छी तैयारी की है, किसने मीडियम की, किसने हाई की है। तो अब जो भी आपके कैंडिडेट बिल्कुल एक जो फिलहाल में जो exam pattern है ना, जो ट्रेनिंग में exam pattern है, अगर उसके हिसाब से तैयारी करते हैं वही तैयारी की बिल्कुल अच्छी मानी जाती है, आपकी सही मानी जाती है। तो अब कंपटीशन उन्हीं के बीच में होने वाला है, और ये कंपटीशन ये माने कि आप जितनी वैकेंसी है ना उतनी वैकेंसी के शायद आपको दो से तीन वर्ष कैंडिडेट होने वाले हैं जो आपके इस कॉम्पिटिशन में आपके भाग लेने वाले हैं। तो अगर बात करें कट ऑफ की, तो कट ऑफ आपकी बिल्कुल मैं मैक्सिमम बता देता हूँ। अगर 60 स्कोर आप लोग कर लेते हैं तो 60 स्कोर आपका मैक्सिमम है, बस आपकी कट ऑफ पचपन से 60 के बीच में रहने वाली है। ये मैक्सिमम है, चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो। अगर आप साठ पचपन से लेकर पचास से साठ के बीच में स्कोर कर लेते हैं, यानी कि पचपन से साठ के बीच में आपका जो स्कोर है, तो कोई भी आपको नहीं रोकने वाला आपके फाइनल सिलेक्शन से, आप आराम से क्वालिफाई कर जाओगे एग्जाम। तो आपको टारगेट क्या करके चलना है, आपको टारगेट करके चलना है पचपन प्लस का स्कोर। अगर आप पचपन प्लस स्कोर कर लेते हैं तो आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइएगा, आप अपना जो एग्जाम होना आराम से क्वालिफाई कर लोगे, कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। बस आपका टारगेट होना चाहिए पचपन प्लस का। अब देखिए, अगर आप अपना एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपके अगले प्रोसेस कौन सी होगी, फिजिकल की होगी। तो यहाँ पर जो फिजिकल आपकी होने वाली है वो केवल आपकी क्वालिफाइंग नेचर की होने वाली है, इसके लिए कोई नंबर आपको नहीं मिलने वाले हैं। और फिजिकल कितनी होगी, बिल्कुल कतई नॉर्मल होगी, आपकी वन मिनट रेस होगी जो कि आपको दस मिनट में पास करनी है। आप आराम से चल कर पास कर लीजिएगा, आपको दौड़ने की जरूरत भी नहीं है। तो यह तो बात होगी फिजिकल की। अब अगर फिजिकल आप लोग क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपकी डायरेक्ट जो आपकी merit list लगेगी वो किस बेस पर लगेगी, आपके रिटन एग्जाम के बेस पर लगेगी। यानी कि आप जो सिलेक्शन तय करेगा ना वो बस एक चीज़ है, वो आपका रिटन एग्जाम। तो मेन फोकस आपको किस पे करना है, रिटन एग्जाम पे करना है। और अगर आप खुद से तैयारी करना चाहते हैं कर सकते हैं, और इसके अलावा अगर आपको लगता है आपको गाइडेंस की जरूरत है तो हम आपके लिए बिल्कुल स्पेशल बैच लेकर आ चुके हैं। स्पेशल बैच आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं एसकेटी के लिए, जिसके लिए आपको स्क्रीन के नंबर दिया गया है eight nine three zero six three eight five two six, नौ से तीन सौ छः अड़तीस पाँच सौ छब्बीस। इस नंबर पर व्हाट्सएप आप लोग करके पूछ सकते हैं आपके बैच के बारे में। अगर बात करें आपको जो मेडिकल होने वाला है एसकेटी के ट्रेड के लिए, तो वो किस प्रकार होगा। मेडिकल बिल्कुल आपका नॉर्मल होने वाला है, बस आपके अंदर कोई ऐसी जो है एक बीमारी नहीं होनी चाहिए जो आपके लाइफ टाइम ठीक ही नहीं हो सके, यानी कि बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको मेडिकल है। अगर आप स्वस्थ हैं तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, बिल्कुल आपको नॉर्मल मेडिकल होने वाला है। ऐसा नहीं होता कि जैसे कि आपकी एयरफोर्स नेवी मेडिकल होता है ना, आपका जो हार्ड मेडिकल, वो बिल्कुल भी हार्ड मेडिकल नहीं होगा, आपका बिल्कुल नॉर्मल मेडिकल होने वाला है। मेडिकल के बारे में टेंशन आप लोग छोड़ दीजिए, बस आपका मेन फोकस होना चाहिए रिटन एग्जाम पे। रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर लीजिएगा, फिजिकल आप अपने आप क्वालिफाई कर लोगे चलकर, दौड़ने की जरूरत भी आपको नहीं है, और बस फिर आपकी जो मेरिट आपकी लग जाएगी। बस ये आपके सिलेक्शन प्रोसेस होने वाली है आपकी एसकेटी का ट्रेड के लिए। तो उम्मीद करते हैं जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी जरूर करो, आपके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जुड़े रहिए। Thanks for watching, keep supporting. जय हिंद।